ये लिंक को थोड़ा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। साथ ही एक और, अब ये रावण का पूरा कहानी सुनाने लगता है। तो रावण की कहानी में क्या होता है, बताता है कि ब्रह्मा जी थे, ब्रह्मा जी के एक पुत्र थे पुलत्स्य। तो पुलत्स्य जो थे, क्या हुआ कि उनका एक बेटा हुआ, बेटा का जो नाम था वो था वैश्रवण। ये देखिए राजन वैश्रवण। अब इसमें श्र की ध्वनि है, देख लीजिए श्र, श्र आया हुआ है। अब जो श्र जो होता है ना, ये श्र की ध्वनि चौदह नंबर श्लोक में नीचे देखिएगा वैश्रवणस्य, तो वैश्रवण श्र जो है और वै आया हुआ है, वै ए, ए की स्वर आया हुआ है, यानी कि ये जो है बहुत बाद में लिखी गई हैं, सेवेंथ एट्थ सेंचुरी के बाद में ये चीज़ें लिखी गई हैं, ये सारे श्लोक वलोक सब बनाए गए हैं। ये झूठा आपको प्रचार फैलाते हैं, क्योंकि सम्राट अशोक का पूरा का पूरा अभिलेख जो है वो साइंटिफिक स्टडी होती है ना, ये पूरा उनके इतने सारे अभिलेख मिल गए, उनके बाद के भी राजाओं के मिल गए, सबका छान मारा गया और वहां पे ये स्वर पाए ही नहीं जाते थे। नौ खड़ी होती थी पहले, तो पहले आठ खड़ी होती थी, आठ खड़ी से नौ खड़ी हुई, आज बारह खड़ी है। और इसमें पूरे बारहों खड़ी का प्रयोग मिलता है महाभारत में और रामायण में। इनके सारे धर्म ग्रंथों में बारह खड़ी का प्रयोग मिलता है। और बारह खड़ी जो है, ये समझिए कि पूरा बारह खड़ी सातवीं आठवीं सदी के बाद से ही शुरू हुए हैं, उसके पहले इनका नामो निशान नहीं था। तो और चूंकि जब इनसे आप पूछिएगा कि बेटा तुम ये बताओ संस्कृत किस में लिखते थे, तो ये कहेंगे कि हम ना धम्म लिपि में लिखते थे। और धम्म लिपि आज भी उठा के आप देख लीजिए, आज भी बारह खड़ी उसमें नहीं मिलता है, ग्यारह खड़ी मिल जाएगी। आठ खड़ी से इंक्रीमेंट होते होते नौवीं दसवीं शताब्दी तक वो जाके कितनी खड़ी बना, ग्यारह खड़ी। बारह खड़ी आज भी नहीं बन पाया। और ये क्या कहते हैं कि हमारा ना संस्कृत धम्म लिपि में लिखा जाता था। अरे धूर्त तो बेवकूफ़ हो, जब उसमें बारह खड़ी मिलता ही नहीं है, और जो आखिरी उसकी जो खड़ी है अह, अह जो ध्वनि है वो तो तुम्हारे संस्कृत में प्रयोग होता है, तो धम्म लिपि में कैसे लिखते थे, कैसे लिखते थे, वो तो उसमें पाया ही नहीं जाता। तो ये इनकी ब-, बहुत बड़ी घालमेल है दोस्तों। आप लोगों को मैं नहीं समझ पा रहा हूँ कि आपको समझ में आ रहा है मेरी बात कि नहीं आ रही है, लेकिन और भी मेरी सारी वीडियोज हैं उनको आप देखेंगे तो आप ये इस इनके घालमेल को पकड़ पाएंगे। अच्छा, तो ये यहाँ पे अब वो बताता है कि उसका जो वैश्रवण नाम का जो पुत्र था, तो वो क्या किया कि अपने पिता जो इसका था ना, उसकी सेवा करना छोड़ दिया, पुलत्स्य का। ब्रह्मा का बेटा था पुलत्स्य, ब्रह्मा का ही बेटा था मनु भी। तो इसने पुलत्स्य जो है उसको उसकी सेवा नहीं की। जब पुलत्स्य की सेवा नहीं किया तो पुलत्स्य क्या किया, अब अपने ब्रह्मा की सेवा करने लगा। मतलब पुलत्स्य की न, अपने बाप की न कह के बाप के बाप की सेवा करने लगा। तो पुलत्स्य जो बाप था उसको गुस्सा आ गया, कहा कि हैं मेरा ही बेटा है, मेरी सेवा नहीं कर रहा, मेरे बाप की सेवा कर रहा है। तो उसने क्या किया कि अपने शरीर से एक दूसरा बच्चा पैदा कर लिया। निंजा तकनीक देखिए, इनको बीबियां की जरूरत नहीं पड़ती थी, बीबी की कतई जरूरत नहीं पड़ती थी। अपने ही शरीर से कोई छींक देता था, मनु छींक देता था तो बच्चा पैदा हो जाता था, कोई जांग से पैदा कर देता था, कहीं से भी ये बच्चे पैदा कर देते थे। टपकने उपकने में काली तो मैंने बहुत सुना रखी है। तो यहाँ पे एक निंजा तकनीक क्या आती है कि पुलत्स्य के आधे शरीर से दूसरा द्विज प्रकट हुआ, उसका नाम विश्रवा था। और इससे पहले क्या लिखा है कि उस, उसके इससे उन पर क्रोध करके पिता पुलत्स्य स्वयं अपने आप को ही दूसरे रूप में प्रकट कर लिया। पुलत्स्य के आधे शरीर से दूसरा द्विज प्रकट हुआ, उसका नाम विश्रवा था। तो यही विश्रवा जो है रावण का बाप निकला। अब हुआ क्या कि जो विश्रवा एक तरह से इसका सौतेला भाई हो गया। आपने सुना होगा ना कि गणेश को मैल से पैदा कर दिया गया, तो वैसे ही इसको विश्रवा को पैदा कर दिया पुलत्स्य ने अपने आधे शरीर से। अब जो ओरिजिनल बेटा था वैष्णव, उसका एक बेटा हुआ, उसका नाम था नलकुबेर, जिसको कुबेर भी कहा जाता है। तो वो जो हुआ उसको क्या किया ब्रह्मा ने, उसको नलकुबर उसका उसको राक्षसों का पूरा वो दे दिया, साम्राज्य दे दिया, उसको लंका राज, राजधानी बना दिया कि जाओ तुम्हारा राजधानी ही लंका हो गया, सारा चीज दे दिया उसको, धन संपदा खूब दे दिया, अमरत्व भी दे दिया। अब क्या हुआ कि ये जो विश्रवा था ये जलता था उससे, किससे? तो इस नलकुबेर के जो पिताजी थे वैश्रवण, उससे जलता था। तो अब इसने क्या, ये कहानी मैं सुना रहा हूँ, काल्पनिक कहानी इसलिए सुना रहा हूँ कि इनकी घालमेल को जब आपको, जब ये जो धूर्त लोग आते हैं डिबेट करने के लिए, आपको नहीं जानकारी होगी तो आप इनको पकड़ नहीं पाएंगे। तो इसीलिए पूरी कहानी इनको पकड़नी जरूरी है कि ये लोग कहाँ कहाँ से दिखाते हैं, ये कहाँ कहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये रामायण में नहीं लिखा हुआ है, ये महाभारत में कंप्लीट लिखा हुआ है दोस्तों, ये चीज आप समझिएगा। तो अब ये क्या करता है कि ये जलता था विश्रवा, तो इसने क्या किया, नलकूबर जो था सोचा कि चचा जो हमारे हैं ये तो बड़ा वो हो रहे हैं, दुख दर्द में हैं, रुको एक काम करते हैं। उसके लिए तीन लड़की लेकर आया, ठीक है, तीन लड़कियां लेके आया और लगा दिया कि ये आपकी सेवा करेंगी, लड़की दे दिया उनको। तो अब ये तो महात्मा बने घूम रहे थे विश्रवा, खुश हो गए, मस्त हो गए कि अच्छा ये जो है लड़कियां ये तीनों हमारी सेवा करेगी। सेवा करते करते तीनों पे अपना कल्याण कर दिए तीनों का, तीनों से बच्चे पैदा हो गए। अब बच्चे पैदा हुए तो मैं बताता हूँ कौन कौन से। ये देखिए, ये जो तीन नंबर श्लोक है इसी में लिखा हुआ है कि राजराज कुबेर स्वयं लंका में, ये ध्यान से देख लीजिएगा, लंका में रहते थे। वे मनुष्यों द्वारा ढोई जाने वाली पालकी आदि की सवारी पर चलते थे। आपने कहानी सुना होगा कि कुबेर के पास तो विमान वो था, ब्रह्मा ने उसको आशीर्वाद दिया था, विमान था, विमान पे बैठ के घूमा करता था। लेकिन असल कहानी महाभारत में लिखी तो है वो बातें, लेकिन ये भी लिखा हुआ है कि वो लंका में रहता था और मनुष्यों द्वारा ढोई जाने वाली पालकी आदि की सवारी से चलता था।
इंसान जो है पालकी में बैठा के ले चलते थे। अब बताइए जिसके पास पुष्पक विमान होगा वो पालकी पर चलेगा, इंसान लेकर चलेंगे उसको, हैं? इसीलिए उसको नरवाहन कहलाते थे, इसीलिए उसको क्या कहते थे, नरवाहन से चलता है। उन्होंने अपने पिता विश्रवा की सेवा के लिए तीन, पिता मतलब क्या, चचा था, ताऊ था, इन्होंने पिता यहाँ लिख दिया है, सेवा के लिए तीन राक्षस कन्याओं को परिचारिकाओं के रूप में नियुक्त कर दिया। समझ रहे हैं, परिचारिका के रूप में नियुक्त कर दिया, तीन राक्षस कन्या को लाया। आ इसके जो पिता कह रहा है, चचा होगा यहाँ पे, ताऊ जी होंगे, इनके चचा जान होंगे, उस विश्रवा जो था उसके लिए तीन लड़कियों को, राक्षस लड़की थी, उन लोगों को लाके सौंप दिया। अब ये जो है विश्रवा जो है, इनका वो देखिए प्रकोप देखिए। भरत श्रेष्ठ आगे कहता है मार्कंडे युधिष्ठिर से, भरत श्रेष्ठ वे तीनों ही नाचने और गाने की कला में निपुण थी। अब वो तीनों राक्षसी जो थी बड़ा अच्छा से नाचती थी, गाती थी, बहुत कला में निपुण थी, तथा सदा ही उस महात्मा महर्षि को संतुष्ट रखने के लिए, ध्यान दीजिएगा, महात्मा को संतुष्ट भी करना था उन तीनों राक्षसनियों को, रखने की सचे, सचेष्ट सचेष्ट रहती थी। यहाँ पे कहीं भी शादी की बात नहीं आई है दोस्तों, सेवा करने के लिए रखवाता है कुबेर, क्योंकि जानता है कि हमारे चच्चा जो है बड़ा गुस्सा रहते हैं कि हम लोग, ब्रह्मा हम पर बड़ा खुश रहता है, तो तो ये दे दिया। अब ये आगे सुनिए, महाराज उनके नाम थे पुष्पो तक्कड़ तक्कटा, राका तथा मालिनी। ये तीनों सुंदरियां अपना भला चाहती थी, इसीलिए एक दूसरे से स्पर्धा रखकर मुनि की सेवा करती थी। खूब मुनि की तीनों लगी सेवा करने, तीनों बहुत भला चाह रही थी, वह मुनि की सेवा इतना सेवा की कि बच्चे पैदा हो गए। ये देखिए, ये ऐश्वर्यशाली महात्मा उनकी सेवाओं से प्रसन्न हो गए। उनमें से प्रत्येक को उनकी इच्छा के अनुसार लोकपालों के समान पराक्रमी पुत्र होने का वरदान दे दिया। सुन लीजिए, वरदान दे दिए, अब बच्चा पैदा हो गया। कौन सा वरदान दिए ये आप लोग समझ ही रहे होंगे। आगे देखिए, पुष्पोत्कटा के दो पुत्र हुए, रावण और कुंभकर्ण। ये दोनों ही राक्षसों के अधिपति थे। भूमंडल में इनके समान बलवान दूसरा कोई था, कोई नहीं था। फिर मालिनी ने एक पुत्र विभीषण को जन्म दिया। राका के गर्भ से एक पुत्र और एक पुत्री हुई। पुत्र का नाम खर था, पुत्री का नाम शूर्पणखा था। तो ये आपने जो कहानी सुनी है इन लोगों का, ये तीनों के तीनों जो थे वो लाके सेविका दिया था। सेविका को मुनि जो है आशीर्वाद दे दिया, आशीर्वाद से बच्चे पैदा हो गए। ये टेक्नोलॉजी से निंदा निंजा टेक्नोलॉजी थी, सेवा करते करते आशीर्वाद दे दो। अब ये पूरा कहानी आई है, मैं सिर्फ ये दिखाना चाह रहा था, इनकी निंजा तकनीक दिखाना चाह रहा था जो ये लोग कहानी में परोसते हैं, यानी इनमें कोई भी सत्यता नहीं होती है। इसमें जो लेखक है वो कल्पना की उड़ान मारता है और कुछ भी गपोड़ते जाता है। और लोग आज के जो डेट में सोचते हैं कि इतिहास है, इतिहास है, उन्होंने कभी अपनी किताब खोल के नहीं पढ़ा है। आज जब कोई खोल के दिखा देता है तो लगते हैं रोने, उनको लगता है कि ये व्यक्ति ने बोल दिया, अरे तुम्हारे धर्मग्रंथ में लिखा हुआ है ऐसी निंजा तकनीक है।
तो ये सारी बातें आती हैं। फिर इसमें दिखाता है कि ये तीनों तपस्या करते हैं, फिर ब्रह्मा प्रसन्न होता है, फिर इनको आशीर्वाद देता है कि भाई तुम किसी से नहीं मरोगे और सिर्फ जो है तुमको इंसान मारेगा, ये सारी बातें आती हैं। फिर जो है ये देखिए, जो विभीषण था उसको ब्रह्मा क्या आशीर्वाद देता है कि राक्षस योनि में जन्म लेकर भी, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, क्या आशीर्वाद दे रहा है कि राक्षस योनि में जन्म लेकर भी तुम्हारी बुद्धि अधर्म में नहीं लगती, इसीलिए तुम्हारी मांगे मांगे हुए वर के अतिरिक्त मैं तुम्हें अमरत्व भी देता हूं। तो भैया अगर कोई जो धूर्त है जब भी आपको ये कहे कि लंका जो है वहां पे है, कहाँ पे, श्रीलंका में, तो उसको यही श्लोक दिखाइएगा पकड़ के, कहिएगा बेटा ये बता, जब इसको अमरत्व मिल गया विभीषण को, जब वो अमर था और राजा राम जो है राज्य विभीषण को ही दे के आया था, तो बेटा ये बता फिर आज के डेट में विभीषण कहाँ चला गया, वो तो अमर है, वो लंका छोड़ के कहाँ चला गया? ये सवाल बनता है कि नहीं दोस्तों? ये आप देख लीजिए साफ साफ यहाँ पे, यहीं पे लिखा है थर्टी वन श्लोक जो है क्या कहता है, ब्रह्मा जी ने कहा शत्रु नाशन राक्षस योनि में जन्म लेकर भी तुम्हारी बुद्धि, किसको कह रहा है, तो इसके पहले वाला श्लोक देख लीजिए यहाँ पे, ये विभीषण उवाच, इसके पहले वाला श्लोक विभीषण उवाच तीस नंबर श्लोक क्या कहता है, विभीषण बोले भगवान बहुत बड़ा संकट आने पर भी मेरे मन में कभी पाप का विचार न उठे तथा बिना सीखे ही मेरे हृदय में ब्रह्मास्त्र के प्रयोग और उपसंहार की विधि स्फुरित हो जाए। तब जो है ब्रह्मा उसको विभीषण को क्या कहता है कि शत्रुनाशन राक्षस योनि में जन्म लेकर भी तुम्हारी बुद्धि अधर्म में नहीं लगती, इसीलिए मैं तुम्हें अमरत्व भी देता हूं। उसको अमर कर दिया विभीषण को। जरा सोचिए दोस्तों, जब विभीषण अमर है तो भैया आज की डेट में लंका जो है वहां पे विभीषण क्यों नहीं है, राक्षस सब कहाँ चले गए? सब अगर जब वो शासन करता था तो वहां से जब तक का इतिहास ज्ञात है, सम्राट अशोक तक का इतिहास ज्ञात है, वहां पे उनके बच्चे गए, तब तो वहां कोई राक्षस उनको भी नहीं मिला था। इससे दरअसल जब तक आप इनकी किताब नहीं खोलेंगे, पढ़ेंगे, तब तक इनको मुंह तोड़ उत्तर मुंह पर दे के फेंक के मारेंगे, नहीं मार पाएंगे। इसीलिए किताब इनकी खोलनी जरूरी है दोस्तों। और जब आप किताब नहीं खोलते हैं तो ये ऐसे ही गपोड़ गाथा सुनाते रहते हैं। तो ये सारी चीजें आती हैं। फिर वो छीन उन लेता है, आक्रमण करता है, फिर वो जो कुबेर है उसको श्राप दे देता है। रावण के आक्रमण करके उनका पुष्पक विमान भी छीन लिया, कुबेर से छीन लिया। तब कुबेर ने कुपित होकर उसे श्राप दिया, अरे यह विमान तेरी सवारी में नहीं आ सकेगा। ये ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, उसने जो है श्राप दे दिया था इसको कुबेर ने, महाभारत में लिखा हुआ है कि भाई विमान तो तूने मुझसे छीन लिया, लेकिन तू कभी सवारी नहीं कर पाएगा। तो जो लोग ये कहते हैं कि विमान में चढ़ के आया था वहां पे, कहाँ पे, सीता अपहरण करने, वो बात भी महाभारत के अनुसार झूठी है।
आपको अगर जो बंदा ये कहे कि वाल्मीकि रामायण ही सही है तो उसे पूछिए कि बेटा ये बता फिर महाभारत गलत कैसे है? या तो अगर महाभारत की में लिखी बात गलत है तो पूरी की पूरी महाभारत भी फिर गलत है। और एक खास बात, महाभारत पहले लिखी गई है दोस्तों। महाभारत के जो जितने जो भाषा एक्सपर्ट हैं उनसे जब आप चर्चा करेंगे तो वो ये बताएंगे कि लेखनी जो है, जिस तरह की भाषा प्रयोग की गई है उसमें महाभारत में, इससे ये साबित होता है कि महाभारत पहले लिखा गया है या रामायण बाद में लिखा गया है। उसमें तो प्रॉपर क्लासिकल संस्कृत यूज हुआ है। तो यहाँ पे आप देखें कि इसको बढ़ा चढ़ा के बाद में इन्होंने वाल्मीकि रामायण के रूप में लिखा है। तो यहाँ पे ये देखें क्या लिखता है कि अरे यह विमान तेरी सवारी में नहीं आ सकेगा, जो युद्ध में तुझे मार डालेगा उसी का यह वा, वाहन होगा, जो तुमको मार देगा उसका ये वाहन होगा, तू बेटा कभी सवारी नहीं कर पाएगा, छीन तो लिया मुझसे, नहीं कर पाएगा कभी। वो खुद पालकी पे चलता था कुबेर, इसी से देख लीजिए ना, इंसान उसको पालक में पालकी में बैठा के घुमाते थे। मैं तेरा बड़ा भाई होने के कारण मान्य था, परंतु तूने मेरा अपमान किया है, इससे बहुत शीघ्र तेरा नाश हो जाएगा। श्राप दे दिया, चल दिया। अब क्या होता है, ये सारी बातें यहाँ पे चलते रहती हैं कि उसके दस सर थे, ये थे, वो थे, फर्जी कहानी चलते रहती है। आप जानते हैं कि भारत के मूर्ति कला जब आ गई थी और जब मल्टीपल सर बनाए जाने लगे थे, जो बौद्ध शिल्पकला थी, उसी के आने के बाद ही ये सारी कहानी उन उन्हीं को संदर्भ में रख के लिखी गई हैं, ताकि ये दिखाया जा सके कि ये कहानी जो है ब्राह्मणों की है, है पूरा बौद्धों का ही। तो ये सारी कहानी जो है यहाँ पे चलता है। अब बीच-बीच में ना सीता की भी बात आती है इसमें, कहानियां सब अच्छी चल रही हैं। जैसे सीता की बात आती है तैसे ही जो लेखक है ना उसके मन में ऐसा फील आता है जैसे वो आज का जो बॉलीवुड होता है, बॉलीवुड फिल्म है, जब जब नायिकाएं जब आती हैं स्क्रीन पे तो उनको अलग से प्रदर्शन करना, प्रदर्शन करने लगते हैं, वैसे प्रदर्शन करने लगता है। अभी जरा श्लोक देखिए, सीता की यहाँ बात चल रही है, 18 नंबर श्लोक, 17 18, इसमें क्या लिखता है, लिख रहा है रावण के ऐसा कहने पर परम सुंदर जांघों से सुशोभित। अरे भैया ये सीता माता जी हैं, हमारे जो भक्त जन लोग हैं इसी बात पे बवाला काटते हैं कि अरे तुमने सीता के बारे में ऐसे कैसे कह दिया। और लेखक देखिए क्या लिख रहा है, सीता जी की जांघों की बात कर रहा है यहाँ पे। किसकी गलती है, मैं पूछ रहा हूं, ये पढ़ने वाले की गलती है, जो व्यक्ति पढ़ेगा उसकी गलती है, या जो लिखा है उसकी गलती है? ये बताइए ना मुझे, बताइए भाई साहब, ये जो लिख रहा है उसकी गलती है या ये प्रतिबंधित तो किताब है नहीं, कोई भी पढ़ सकता है, तो पढ़ देगा तो बोलेगा ही कि देखो उसमें तो लेखक जो है जैसे सीता की बात आती है उनकी जांघ की बात कर रहा है। देखिए क्या लिखता है, रावण के ऐसा कहने पर परम सुंदर जांघों से सुशोभित पति को ही देवता मानने वाली विदेह राजकुमारी सुमुखी सीता अपना मुंह फेर कर बीच में तिनके की ओट करके राक्षसों के लिए अमंगल सूचक आंसुओं द्वारा अपने पीठ एवं उन्नत स्तनों को, ये देखिए क्या लिखा हुआ है। अरे भाई, जब तुम भक्तजन जब इसको सीता माता मानते हैं तो आप उनकी जांघ की स्तन की बात क्यों कर रहा है? सीधे बोल दो ना कि भाई हाँ वो थी, वो छुप गई, ये हो गई, वो हो गई। तो मौका मिला नहीं कि शुरू कर दिया। इससे ये पता चलता है दोस्तों, जैसे आज फिल्मों में स्क्रिप्ट लिखी जाती है कि नायिका जब स्क्रीन पे आती है तो कभी उसको नहाते हुए दिखाते हैं, कभी उसकी जुल्फे खोल के दिखाते हैं, कभी हवा में उड़ते हुए दिखा देते हैं कपड़े, तो इधर उधर करते रहते हैं। उसी तरह से यहाँ पे इस कहानी का किरदार राम सीता जो है, नायिकाओं की जब बात आती है तो लेखक उस तरह की बात करने लग रहा है। अब ये बताइए कि अगर लेखक जो है उस समय सीता को माता मान रहा होता या ये लोग देवी देवता होते हैं या देवी देवता के पर्पस से ये किताबें लिखी गई होती, तो क्या इस तरह की बातें इनके लिए लिखी गई होती? सबके लिए है, जो भक्तजन लोग देख रहे हैं वो भी इस सवाल का जवाब दीजिए। यानी कि ये किताबें जो लिखी गई हैं देवी देवता मानकर नहीं लिखी गई हैं, जब भी लिखी गई हैं उस समय ये सिर्फ नायक और नायिका है। यही कारण है कि इसको महाकाव्य कहा गया है। ये जो आज आपको बता रहा है कि ये किरदार देवी देवता हैं और देवी देवता कह के आपको जो जबरदस्ती पुजवा रहा है, पूजा पाखंड में फंसवा रहा है और फंसवा कर जबरदस्ती जो लोग इसकी पोल खोल दे रहे हैं कि नहीं भैया ये चीजें लिखी हुई है, तो उन पर भावना आहत यूनिवर्सिटी चला दे रहा है। भावना आहत हो गई। अभी ये लिख रहा है तो हमारी तो भावनाएं नहीं, आहत नहीं हो रही हैं यहाँ पे। भाई भक्तजनों ये बताएं, ये देखकर आप लोगों की भावनाएं आहत नहीं हो रही हैं? मतलब किससे आहत हो जाएंगी? जो पढ़ दे रहा है उससे आहत हो जाएंगी, या जो लिखा हुआ है आज जो लिख के आज जो ठेकेदार बन के दिन रात प्रचार कर रहे हैं कि हमारे धार्मिक ग्रंथ है, हमारे ये हैं, वो वो गलत काम नहीं कर रहे हैं, ऐसी चीजों को प्रचार प्रसार कर रहे हैं। और इतने सालों से ऐसा थोड़े है कि ये हट गया है भाई, ये चीजें आजाद आजादी के पचहत्तर साल हो गए हैं, आज तक चली आ रही हैं। वो तो अब बच्चे थोड़ा सा जागरूक हो गए हैं कि किताब पढ़ के देख ले रहे हैं तो उसमें ये सारी चीजें दिख जा रही हैं। तो यहाँ पे आप देखें कि यहाँ पे ये सीधे-सीधे जब सीता की बात आती है तो कभी जांघों की बात करता है, कभी बोल रहा है उनके उन्नत स्तन की बात करने लग रहा है। स्तनों को निरंतर भिगोती हुई उस नीच निशाचरों से इस प्रकार बोली। अच्छा, ये ये बात हो गया यहाँ पे। फिर आगे क्या कहती हैं, ऐसा कहकर त्ववंगी सीता अपने गर्दन और मुखों को कपड़ों से ढककर फूट फूट रोने लगी। उस समय छाती धड़कने के कारण उनके स्तन कांप रहे थे। अब लेखक जाके देख रहा था ये बात, मैंने बताइए आप मुझे, वाल्मीकि जो है वहां बैठ के देख रहा था रावण के घर में, कि शरीर का कौन सा अंग कांप रहा है, कौन सा अंग क्या कर रहा है। अब ये सब बात उसको लिखने की यहाँ क्या जरूरत थी? इससे भावना आहत नहीं हो रही है। जितने शंकराचार्य से लेके जितने जो बैठे हुए हैं धर्म के ठेकेदार, इन लोगों की भावना आज तक आहत नहीं हुई। आजादी के 75 साल बाद भी सब बातें लिखा जा रहा है अनावश्यक रूप से, जिसको प्रचारित किया जा रहा है सीता माता है। अब फिर जो है ऐसी ऐसी बातें किताबों में लिखी हुई हैं उनके बारे में, भावना आहत नहीं होती। और अगर इस बात को कोई दूसरा पढ़ के सुना दे तो प्रचार फैलाया जाता है कि भाई भावना आहत हो गई। तो दोस्तों यहाँ से मैं बार-बार ये बात कहता हूँ कि ये बातें इसीलिए लिखी हुई हैं क्योंकि उस समय ये सिर्फ उस लेख के, उस स्क्रिप्ट के किरदार हैं, कोई देवी देवता नहीं थे। और जब किरदार होते हैं स्क्रिप्ट के तो उनको आप मनचाहे रूप से लेखक जो है उनके बारे में लिखता है। नायिका होगी उसका अंग प्रदर्शन करवाता है, जो सेम चीज आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। अच्छा, अब ये ये तो यहाँ पे बातें आ गई हैं। चलें अब उस पॉइंट पे आ जाते हैं। ये देखें, इसमें भी वो बात लिखी हुई है, जब जो पुल बनाने की बात आती है, उसी उपाय से रघुनाथ जी ने समुंदर पर 100 योजन लंबा और 10 योजन चौड़ा पुल तैयार किया। एक योजन समझते हैं ना, 12 से 14 किलोमीटर, 8 से 14 किलोमीटर के बीच में होता है। देख लीजिए, 100 योजन लंबा, 1200-1400 किलोमीटर लंबा, और चौड़ा कितना, तो भाई 120 किलोमीटर, 140 किलोमीटर चौड़ा। इतना कोई पुल बनाता है? ये लिखा हुआ है इसमें। वह आज भी भूमंडल में नल सेतु के नाम से विख्यात है। देख लीजिए, महाभारत क्या कह रहा है कि नल सेतु नाम से है। ये आपको क्या प्रचार फैलाते हैं, राम सेतु नाम से। भाई पूरा का पूरा आप किताब उठा के पढ़ लीजिए रामायण का, कहीं पे भी राम सेतु लिखा हुआ शब्द नहीं मिलेगा आपको। पूरा महाभारत उठा लीजिए, सारी किताब उठा लीजिए, राम सेतु शब्द नहीं मिलता। यहाँ पे आपको महाभारत में नल सेतु मिलता है। ये भी लिखा है कि भूमंडल में नल सेतु के नाम से विख्यात है। तो भैया आप राम सेतु क्यों कह रहे हैं? आप कहिए ना कि नल सेतु है वो, आप फिर कहिए कि नल जो है वो एक बंदर था, बंदर ने बनाया था, कहिए, या रिच था। और नल जो है किसका बेटा था? नल तो कहता था कि उसके पिताजी जो है विश्वकर्मा के किसके किसके सात पुत्र थे, कौन से पुत्र थे, ये थे वो थे। तो बोलिए ना भाई कि बंदर भालू जो वो बनाया था उसके नाम से प्रसिद्ध था, राम सेतु नाम क्यों लाया गया? क्या आप लोगों ने धार्मिक किताबें नहीं पढ़ी हैं अपनी? जब आपका धार्मिक किताब ठोक के कह रहा है कि वो विख्यात है नल सेतु से, आप उसको प्रचार कर रहे हैं राम सेतु से, और अभी तो वो साबित भी नहीं हुआ कि आपका लंका जो है वही लंका है जिसको आप लोग आज राम सेतु प्रचारित कर रहे हैं। इनकी धार्मिक किताबें सारी चीजें अन्वेषण करके बताई गई है कि वो लंका है ही नहीं। आप वाल्मीकि रामायण उठा के पढ़ लीजिए, गीता प्रेस, उसमें तो लिखा है, उसके शुरू में ही भूमिका में लिख दिया है कि ऐसा प्रति मालदीव को साबित कर दिया है कई सारे रिसर्च पेपर ने कि मालदीव की बात चल रही है। कुछ ने तो यहीं पे साबित कर दिया है, और कुछ लोग तो ऐसे हैं जिन्होंने रावण को दिल्ली में, दिल्ली के आसपास नोएडा अगल बगल उस जगहों पे साबित कर दिया कि वहां उसका जन्म हुआ था। अब बताइए कहाँ लंका है?
तो ये ऐसी गपोड़ कथाएं चल रही हैं, सारे ब्राह्मण हैं ये, देख लीजिए सारे ब्राह्मण हैं। तो ये सारी बातें चलती हैं। अब आ जाते हैं वहां पे जब राक्षस को वो मार देता है, जो कुत्ते से घी चाटने वाले पर जिनकी भावना आहत चीजें चल रही हैं वो भी मैं दिखा देता हूँ, यही लिखा हुआ है, कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं है। अब वो उसको रावण को मार ओर के हरा देता है। अब आता है सीता के पास, तो जब आता है यहाँ पे तो देखें शिविका में बैठी हुई सर्वांग सुंदरी सीता शोक से दुबली हो गई थी, उनके समस्त अंगों में मैल जम गई थी, सिर के बाल आपस में चिपक कर जटा के रूप में परिणत हो गए थे, उनका वस्त्र काला पड़ गया था। श्री राम जी के मन में यह संदेह हुआ कि संभव है सीता पर पुरुष के स्पर्श से अपवित्र हो गई हो। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, श्री राम जी जो हैं इनके मन में, अच्छा इस इसी में लिखा हुआ है कि विष्णु जो है, ब्रह्मा जो है वो ऑर्डर देता है, क्या इंद्र को कहता है कि तुम जो है इंद्र और सारे देवताओं को, ये देखिए मैंने आप लोगों को चूंकि रामोपाख्यान पॉइंट वाला दिखा रहा हूँ, पूरा मैं बता देता हूँ इसमें चक्कर क्या है। कोई ये ना समझ ले कि यहाँ पे राम जो है मानव है, महामानव है, इंसान है। यहाँ पे क्या होता है कि सारे देवी देवता जो हैं वो ब्रह्मा के पास जाते हैं, अब बोलते हैं कि भाई बाहर जो जमीन पे ये हो गया है वो हो गया है, आतंक फैल गया है राक्षसों का। तो ब्रह्मा जो है इंद्र को ऑर्डर देता है, सारे देवी देवताओं को ऑर्डर देता है कि तुम सब के सब धरती पर जाओ अवतार बन के, आज जितने बंदर ऋक्ष भालू सब हैं उनके वो बन के जाओ, आज जितनी उनकी औरतें हैं उनमें ऐसे बच्चे पैदा करो जो खूब बलशाली हों देवी देवताओं की तरह। तो अभी तक आपने सुना होगा कि ये इंसान बन के आते थे, अवतार लेते थे, यहाँ पे बंदर भालू भी होके, और उनकी जो फीमेल होती है, बंदरिया भालू जो होती है, उनकी फीमेल जो होती है, उनमें बच्चे पैदा कर रहे हैं सारे देवी देवता, और वो ताकतवर बच्चे पैदा कर रहे हैं, ये बात लिखी हुई है इसमें। फिर क्या होता है कि जो विष्णु है वो अवतार लेता है राम का, ये भी लिखा हुआ है। तो ये पूरा चीज इसमें हुआ है। फिर जो मंथरा है, मंथरा का भी लिखा हुआ है कि वो भी एक गंधर्व है और उसको ब्रह्मा आदेश देता है कि तुम भी जाओ और नीचे जाके ऐसा माहौल बनाना कि राम जो है जंगल में जाए, ये भी लिखा हुआ है। ये महाभारत में पूरा लिखा हुआ है दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि राम जो है, श्री राम के मन में संदेह हुआ कि संभव है सीता पर। अब क्यों संदेह हो रहा है भाई, जब ये विष्णु का अवतार है तो संदेह क्यों हो रहा है, ये बात समझनी पड़ेगी ना आपको। तो क्या कर रहा है, संभव है सीता पर पुरुष के स्पर्श से अपवित्र हो गई हो। अब ये बताइए पुरुष के स्पर्श से कोई कैसे अपवित्र हो सकता है? हॉस्पिटल जाते हैं लोग, जाते हैं हॉस्पिटल में, डॉक्टर तो आपको चेक करता है ना जी, तो अपवित्र हो गई कोई है? ये सीधे लिखे ना, ये क्या लिखना चाहता है? स्पर्श से कैसे कोई वो हो जाएगा, अपवित्र हो जाएगा?
अब क्या होता है कि अतः उन्होंने विदेह नंदिनी सीता से स्पष्ट वचनों में कहा, विदेह कुमारी, मैंने तुम्हारी रावण की कैद से छुड़ा दिया, अब तुम जाओ, मेरा जो कर्तव्य था उसे मैंने पूरा कर दिया। ये राम कह रहा है। वाल्मीकि रामायण में तो ये भी कह देता है कि तुम जो है वो तो मैं बार बार दिखा दिया हूँ, उसमें ये कहता है कि भाई तुम विभीषण के साथ चले जाओ, लक्ष्मण के साथ चले जाओ, शत्रुघ्न भरत के साथ चले जाओ, बानर सुग्रीव के साथ चले जाओ, ये भी कह देता है। जो है यहाँ पे, हाँ, अब यहाँ पे कहता है नीचे क्या कह रहा है राम, वो भी सुन लीजिए। भद्रे, मुझ जैसे पति पाकर तुम्हें वृद्धावस्था तक किसी राक्षस के घर में न रहना पड़े, यही सोचकर मैंने उस निशाचर का वध किया है। सुन लीजिए ध्यान से, निशाचर का क्या किया है कि मुझ जैसे पति को पाकर तुम्हें वृद्धावस्था तक किसी राक्षस के घर में ना, इसलिए किया है। और सुन लीजिए, धर्म के सिद्धांत को जानने वाला मेरे जैसा कोई भी पुरुष, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, धर्म को जानने वाला मेरे जैसा कोई भी पुरुष दूसरे के हाथों में पड़ी हुई नारी को मुहूर्त के लिए, मुहूर्त भर के लिए, मतलब क्षण भर के लिए, मुहूर्त भर के लिए भी कैसे ग्रहण कर सकता है। सीधे सीधे कह रहा है कि हमारे जैसा आदमी जो है कोई भी दूसरे के पुरुष के साथ में पड़ी हुई, मतलब आप समझ रहे हैं यहाँ पे क्या बात चल रही है कि अगर कोई लड़की की कभी शादी हो गई हो तो उसको पुनर्विवाह करना ही नहीं है। समझ रहे हैं, यहाँ पे यही बात है ना, पुनर्विवाह करना ही नहीं है। तो ये चीज आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा दोस्तों कि ये चीजें कहाँ से आई हैं, कैसे लिखी गई हैं। और ये सेम चीज अगर आप इस्लाम में देखेंगे तो ठीक इसका उल्टा लिखा हुआ है वहां पे, या वहां पे लिखा हुआ है तो उसको टक्कर देने के लिए ये चीज लिखी गई है। ये दोनों चीज समझिएगा। वहां पे क्या लिखा है कि एक स्त्री जो है उसको एक पति अगर तिलाक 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 दे दे तो वो दूसरे के पास जाएगी, अब फिर वापस अगर उसके पास आना है तो फिर उसको किसी दूसरे से शादी रचाकर उसके साथ सोना पड़ेगा और तब जाके फिर वो तिलाक देगा, तब जाके इसके पास आएगी वापस। मतलब दूसरा पति उसको छुएगा उसके बाद ही ये इस पति के पास आ सकती है। और यहाँ पे उल्टा लिखा हुआ है। राम यहाँ पे क्या कह रहा है, खुद ही कह रहा है कि कोई भी पुरुष दूसरे के हाथों में पड़ी हुई नारी को मुहूर्त भर के लिए भी मतलब कैसे ग्रहण कर सकता है, तुम्हारे किसी दूसरे पुरुष के हाथों में पड़ी हुई नारी को, मतलब समझ रहे हैं, क्षण भर के लिए भी दूसरे पुरुष के पास अगर कोई गई हुई है तो उसको कैसे ग्रहण कर सकता है। अब ये आगे लिखता है कि मिथिलेश नंदिनी, तुम्हारा आचार विचार शुद्ध रह गया हो अथवा अशुद्ध, अब मैं तुम्हें अपने उपयोग में नहीं ला सकता। ठीक उसी तरह जैसे कुत्ते के चाटे हुए हविष्य, हविष्य मतलब समझते हैं ना घी, को कोई भी ग्रहण नहीं करता। ये वो पॉइंट है जिसको वो जो प्रोफेसर हैं विकास, विकास जी, उन्होंने, दिव्यकीर्ति जी, उन्होंने ये बात कही थी।
कि भाई राम जो है ये बात कहते हैं, इसको उठाकर इन लोगों ने प्रचार किया और दिखाया कि कहीं लिखा ही हुआ नहीं है ये, वो बंदा झूठ बोल रहा है और इसने हमारे सीता माता की तुलना जो है कुत्ते से कर दिया, कुत्ते के जाटे हुए चाटे हुए घी से कर दिया, इस तरह का प्रचार फैलाया गया है। अब जरा जरा दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये जितने प्रचार करने वाले हैं, क्या इनको ये बात नहीं बात पता है कि इनके धर्म ग्रंथ में ये बात लिखी हुई है? यहाँ पे जो भी बातें होती हैं या और भी लोग जो भी बातें करते हैं, वो लोग कहीं ना कहीं से जब तक कुछ पढ़ेंगे नहीं, देखेंगे नहीं, तब तक नहीं कर सकते। लेकिन इनको क्या है कि इन लोगों की दुकान ही चलती है फेक न्यूज़ फैलाने से दोस्तों। इनको क्या करना है, हमेशा एक झूठी खबर बनानी है, झूठी खबर को खूब प्रोपेगेट कर देना है, फिर आप बैठ के उसकी सच्चाई बताते रहिए, उसकी बताते रहिए कि हाँ भैया यहाँ लिखा है, वहाँ लिखा है, आइए तब तक फेक न्यूज़ फैला देंगे। अंधभक्तों की टोली है, अपनी किताब कभी पढ़ते नहीं। इनका तो सिर्फ उसी पे धंधा रोजी रोटी चल रही है, तो वो अपना रोजी रोटी के लिए फेक न्यूज़ फैलाते हैं, उससे उनको व्यूज मिल गए। अब फेक न्यूज़ भी फैल गया और बाकी पब्लिक जो है अब वो खोज रही है कि हाँ भाई ये लिखा है कि नहीं लिखा है, कहाँ लिखा है कि कहाँ नहीं लिखा है। ये लिखा हुआ है, देख लीजिए यहाँ पे पूरे रामोपाख्यान में ये बात लिखी हुई है, यही बात को उन्होंने सिंपली बोल दिया था, तो ट्रोल हो रहे हैं। अब मतलब का धमकी दी जा रही है, मतलब का जो है मारने पीटने की बात आ रही है, तो मतलब का चीजें चल रही हैं। बाकी आप तो जानते ही हैं, समझदार ही हैं। इन लोगों ने हत्या कर दी थी, दाभोलकर की हत्या कर दी, पानसेरी, कुलबर्गी, पता नहीं कितने लोग हैं जिनकी हत्या इन लोगों ने कर दी। तो ये जो चीजें धार्मिक ग्रंथों में लिखी है, मैं तो कह रहा हूं कि भाई अगर तुम लोग चाहते हो कि धर्म ग्रंथों में जो बातें लिखी हैं उसको कोई बोले ही ना, तो मैं कह रहा हूं कि इस पर बैन लगा दो, प्रतिबंधित किताबें घोषित कर दो, कोई नहीं पढ़ेगा, सब पे लगाओ ना बैन, कुरान पे भी लगा दो, रामायण महाभारत सब पे लगा दो, वो बाइबल पे लगा दो, जितने धार्मिक ग्रंथ है सब पे लगा दो, कोई नहीं पढ़ेगा। अब बौद्ध मार्ग तो सीधे कह देता है कि भाई लिखी ही बात ही मत तुम पढ़ना, अगर तुम्हारे दिमाग पर खरी बुद्धि पर न उतरे तो, वो तो ये सीधे सीधे इनकार ही कर देता है। तो बैन लगा दो ना, हम लोग तो कह ही रहे हैं कि सारे किताबों पे बैन लगा दो, खत्म करो, हटाओ, कोई नहीं बोलेगा। जब प्रतिबंधित हो जाएगी तो ना कोई पढ़ेगा, ना कोई बताएगा, ना कोई बोलेगा। अब कोई पढ़ के बोल रहा है तो मार पच, पच ही नहीं पा रहा इन लोगों को सच्चाई। दरअसल दोस्तों इन ये लोग इसलिए ट्रोल कर पा रहे हैं, इससे यही पता चल रहा है कि भारत में जो भी अपने को हिंदू बने घूम रहे हैं, कोई भी अपने धर्म ग्रंथ नहीं पढ़ा है। जिस दिन पढ़ लोगे इससे भी भयानक भयानक चीजें लिखी हुई हैं। अब महाभारत पर जल्द ही वीडियो रिलीज करूंगा, मैं ले आऊंगा, उसमें और भी भयानक चीजें लिखी हुई हैं, वो दिखाऊंगा सिलसिलेवार ढंग से मैं। तो ये सारी चीजें जो हैं, अब इसके बाद से सीता जो है, ये देखें, सहसा यह कठोर वचन सुनकर देवी सीता व्यथित होकर कटे हुए केले के वृक्ष की भांति पृथ्वी पर गिर पड़ी।
यही होगा ना, इसे तो यही पता चल रहा है कि राम जो है इतना कड़ा बोल रहा है कि वो जो सीता एक तो बेचारी को इतनी तकलीफ हुई है, ऊपर से जो है वो गिर गई। तो ये सारी बातें चलती हैं, इसके बाद से यहाँ पे खत्म हो जाता है, इसमें आगे की चर्चा नहीं आती है दोस्तों। यही थोड़ा बहुत चलता है, फिर राम लौट जाता है, लौट के घर जाता है और वो ही इस्तेमाल करता है पुष्पक विमान का। रावण कभी नहीं इस्तेमाल किया है। रावण सीता को भी लेके आया तो गोदी में उठा के लेके आया था दोस्तों, विमान की चर्चा नहीं है, क्योंकि उसको श्राप लगा हुआ था महाभारत के अनुसार। इन्होंने रामायण में लिख दिया, वो चीज हटा दिया कि श्राप मिला था, और पुष्पक विमान से रावण को यात्रा करवा रहे थे ये लोग, समझ रहे हैं दोस्तों। जबकि उसको उसको महाभारत के अनुसार श्राप मिला हुआ था और वो कभी इस्तेमाल नहीं किया। ये भी लिखा हुआ है कि वो आकाश में खुद ही उड़ के चला जाता था, समझ रहे, खुद ही उड़ के वो चला जाता था।